Iran ने इजराइल पर अब तक का सबसे बड़ा हमला किया है। इस बार बैलिस्टिक मिसाइल से अटैक किया गया। ईरान की ओर से इजराइल पर एक दो नहीं बल्कि 100 से ज्यादा हमले किए गए हैं। हालांकि इजराइल के एक पूर्व सैनिक का दावा है कि 1000 से लेकर 1500 बैलिस्टिक मिसाइल दागे गए हैं ईरान की ओर से इजराइल पर, और इसकी कई तस्वीरें भी सोशल मीडिया पर आ चुकी हैं जिसमें आवाज सुनाई दे रही है, एक के बाद एक सीरियल धमाकों की आवाज सुनाई दे रही है। इजराइल के अलग अलग शहरों को निशाना बनाया गया है ईरान की ओर से। हालांकि इन बैलिस्टिक मिसाइलों को हवा में ही इजराइल की सेना बेअसर कर दे रही है, इंटरसेप्ट कर रही है और इस तरह से जवाब इजराइल की ओर से दिया जा रहा है। इजराइल ने पहले से ही तैयारी कर ली थी। अमेरिका ने चेतावनी भी जारी की थी कि ईरान इजराइल पर अटैक करने की तैयारी में है, बैलिस्टिक मिसाइल से अटैक कर सकता है। इजराइल भी पूरी तरह से तैयार और इजराइल की सेना भी पूरी तरह से तैयार थी। इजराइल की सेना का कहना है कि सभी आम लोगों को बम शेल्टर्स में छिपा दिया गया है ताकि आम जन की हानि ना हो और जो हमले ईरान की ओर से हो रहे हैं उन हमलों का जवाब दिया जा रहा है। आपको बता दें कि आज ही अमेरिका के राष्ट्रपति joe biden ने एक्स पर इसी बीच, इन्हीं हमलों के बीच उन्होंने लिखा है कि अमेरिकी सेना की सुरक्षा के लिए, साथ ही इजराइल की मदद के लिए अमेरिका पूरी तरह से तैयार है और भी ज्यादा हथियार और भी ज्यादा सेना की तैनाती अमेरिका की ओर से होगी। आज ही जब joe biden और उपराष्ट्रपति कमला हैरिस के बीच मीटिंग हो रही थी तो उस दौरान भी इस मुद्दे पर चर्चा हुई और तभी अमेरिका ने कहा था कि ईरान बैलिस्टिक हमला कर सकता है इजराइल पर। आपको बता दें, इजराइल में इजराइल ने पूरी तरह से कसम खा ली है कि हिजबुल्लाह को वो खत्म करके रहेगा। इजराइल ने यह कसम खा रखी है कि हिजबुल्लाह को पूरी तरह से वो खत्म करके रहेगा। हिजबुल्लाह के खात्मा के लिए इजराइल ने लेबनान में ठिकाना बना लिया है और इजराइल की ओर से कहा गया था कि वो ईरान के लोगों को आतंकवाद से मुक्त कर देंगे। और अब देखिए, ईरान की तरफ से यह अटैक किया गया है। कहा यह जा रहा कि Hassan Nasrallah, जिसकी मौत इजराइल की ओर से कर दी गई, उस मौत से ईरान बौखलाया हुआ है। हसन को ईरान ने शहीद का दर्जा दिया है और साथ ही शोक का भी ऐलान किया और उसी की मौत का बदला लेने के लिए इतना बड़ा अटैक ईरान की ओर से इजराइल पर किया गया है। हालांकि अभी तक जो खबर आ रही है उसके मुताबिक 100 से 150 मिसाइलें दागी गई हैं, लेकिन इजराइल के ही एक पूर्व सैनिक का कहना है कि मिसाइलों की संख्या 1000 से 1500 के बीच है और इन सभी मिसाइलों को हवा में ही बेअसर किया जा रहा है।